भाई ये तो अब तुमने रिकॉर्ड ही तोड़ दिया। ऐसा क्या करवाते हो अपने Tractor से कि आए दिन यहाँ आना पड़ता है?
अब राजू भैया आप तो ऐसे मत बोलिए, सब काम छोड़कर आया हूं, कुछ कीजिए जल्दी से।
भाई Tractor खोलना पड़ेगा। आप तो जानते ही है कि क्लच बदलना मतलब हफ्ते भर की छुट्टी।
अब इतनी जल्दी किसका Tractor मिलेगा काम खत्म करने के लिए? मैं तो सच में तंग आ गया हूं।
अहो भाग्य हमारे जो आप यहाँ पधारे। क्या हुआ आपके Tractor को? इतने दिनों में पहली बार John Deere Tractor यहाँ आया है।
जी, मैं समझा नहीं।
अरे मैं John Deere Tractor में लगे PermaClutch के बारे में बात कर रहा हूं। आज तक मैंने इसका क्लच खोला ही नहीं और एक इनका Tractor है।
क्यों भाई, क्या हुआ इनके Tractor को?
अब एक बात हो तो बताओ भैया जी, यहां तो ऐसी हालत है कि सब काम छोड़कर बस मैकेनिक के चक्कर काटता रहता हूं।
ऐसा क्यों?
भाई हर दो तीन महीने में Tractor के Clutch Pedal के सेटिंग के लिए इनको Tractor यहां लाना पड़ता है। समझ लीजिए कि खेत में कम और यहां ज्यादा रहता है इनका Tractor.
बस राजू भाई, ताने मारना बंद करो और कोई ऐसा उपाय बताओ कि यहां बार बार ना आना पड़े।
अरे वाह, मैं भी सुनना चाहूंगा।
लो भैया, ये तो वही बात हो गई कि बगल में छोरा और गांव में ढिंढोरा। उपाय तो आपके पास ही है, आपका PermaClutch वाला John Deere Tractor.
PermaClutch?
PermaClutch?
हाँ भैया, PermaClutch, एक ऐसी तकनीक जिसमें ऑयल कूल्ड डिस्क होने के कारण क्लच पैड की घिसावट कम होती है और रख रखाव का खर्चा भी कम होता है। बार बार पैडल सेटिंग नहीं करनी पड़ती, जिसकी वजह से उत्पादकता भी बढ़ती है। और यही नहीं, Clutch Pedal पर ज्यादा जोर भी नहीं लगाना पड़ता, तो आप आराम से घंटों काम कर सकते हैं।
ये तकनीक तो चौंका देने वाली है।
बिल्कुल, John Deere आधुनिक तकनीक के लिए ही दुनिया भर में जाना जाता है। वैसे आप कह रहे थे कि आपका काम रुका है, अगर आप कहें तो मैं चलूं अपने Tractor के साथ।
ये तो बहुत ही अच्छा होगा भाई।
तो चलिए।
सुना आपने भाई, PermaClutch. अरे क्या आपके Tractor में है? भाई हमारे John Deere Tractor में तो है। ये आज एक और नई बात पता चली है। और हाँ, ये भी पता चला है कि John Deere Tractor हमेशा आपका साथ देगा, बिना रुके बिना थके।